युद, प्यार, पर्मारुवी स्पोर्ट, ग्लोवर वार्मिंग, कितना कुछ जहला है हमारी प्रिधवी ने, पर आखिर इसका जिमेदार कौन है, हम मनुष से, प्रंतु क्या आप जानते हैं, हमारी सुन्दर से गड़ा को बंदी में कितना समय लगा था, वह गड़ा जो हम हमारे लिए सबसे मुल्यवान है, वह कितने सालों के कठी मेहनत का फल है, क्या आप जानते हैं, आईए आज हम चलेंगे समय में पीछे, और सुन्दर से जानेंगे, हमारी प्रिधवी के एक चट्टान के टुकरी से लेकर, एक जीवन से सम्रित गड़ा बनने तक के सफर को, तो आईए हम समय में पीछे चलते हैं, आज से करीब 4-5-6 अरब साल पहले, हमारा सौर मंडल और एक नया जन्मा ताला, जिसके चारू और धूल और चट्टान चक्कर काट रही हैं, यहां हमारी प्रिधवी का नामों निसान तक नहीं है, हम समय में कुछ ज्यादा ही पीछ से आ गये हैं, अभी तक प्रिधवी के बनने के परकिरिया सुलू नहीं हुए, लेकिन इसकी नियुक तयार हो चुकी है, यह चट्टान और धूल गुट्वा कर्शन की वज़ह से आपस में जुर रहे हैं, और कई लाख सालों के बाद अब यह विंग चाय चट्टान के गो सता खौलते लावा से ठकी हुई है, आप गलती से भी नीचे पैर रखने की कोशिस मत करना, वरना आपके पैर दोबारा रखनी के लिए बचेंगे नहीं, इस वस्त धर्ती की सता का ताप्मान 1200 डिग्री चल्सियस है, इस समय ऑक्सीजन का नामों निसान तक नहीं है, धर्त पर लगतार एस्टरोइड की बरसात हो रही है, जो सता पर कई किलो मीटर लंबे खौलते लावा की नतियों का निर्मार कर रहे हैं, और यहां कहीं दूर के नहीं बलकि धर्ती के परोसी है, जो लगतार उसे टकरा रही है, उपर देहिए, यह है एक नया नवेला ग्रातिया जो तेजी से हमारी पिर्थवी की ओर बढ़ रहा है, करीब 15 किलो मीटर परती सकेंड की रप्तार से, यानी एक गोली की रप्तार से बिश कुना ज्यादा तेज, हमी इसका स्वावर्ट करना है, क्योंकि इसी के वज़र से हमारी खुपसूरत चांद की रचना होगी, अब ह हमारी धर्थी चारों तरफ से अनकीन चट्टानों के टुक्रों से घिर चुकी है, यहां इतने चट्टानी टुक्रे हैं कि इस वक्त हमारी धर्थी के पास भी सनी गरह के समान अपना एक रिंग बन चुका है, जो बिल्कुल सनी गरह के रिंग के जैसा ही दो भागों में ब पहला रिंग आज के धर्टी और चांद के बीच में है और दूसरा चांद के पीछे इस रिंग से लगतार एस्टुरॉइड धर्टी पर बरस रहे हैं लेकि एस्टुरॉइड की असल बारिस अभी भी सुरू नहीं हुई है अब यहां रिंग धीरे धीरे ग्रेविटी के वज काफी नज्टीक है जिसकी वज़े से यह हमें इतनी बड़ी दिखाई दे रही है इसका सर्फेस अभी पूरी तरह से गर्म लावा से बना है और इतनी करीब होने की वज़े से यह लगतार धर्टी पर अपना गृत्वा कर्सन बल डाल रही है करीब 30 लाख साल पाद अब हमारे सोलर सिस्टम भी कुछ ऐसा होने वाला है जिसके बारे में आप लोग सायद ही जानते होंगे हमारे सोल्मंडल की गेस ज्वाइस आपने ओर्बिट में बदलाव कर रही है और इस बदलाव की वज़े से सोल्मंडल के एस्टरोइड और कॉमेर्स के बीच एक ग्रेविटेशनल मैस तयार हो रहा है जो उन एस्टरोइड और कॉमेर्स को सोल्मंडल की आंत्रिक भाग में धकेल रही है, सीधे सीधे मंगल, सुक्र, बुद्ध और हमारी धर्ती की ओर, यही वो समय है, जब हमारी चांद को इन एस्ट्रोइट की मदद से जानी पैचानी दाग मिलने वाले हैं, इस अवधी को कहा जाता है, दिलेट हैवी बॉमबाइड मेंड, बाइद वी, इस समय हम मारा चांद भी बहुत ही गर्म था, यह आस्मान में एक बड़ी लाल टेन की तरह चमकता था, और यह धर्ती के इतनी करीब था, कि इसका गृत्वा करतर हमारे धर्ती को आज की तुल्ना में 25 गुना जादा परभावित कर रहा था, हमारे धर्ती पर एक दिन 24 घंटे का नह उपर तक उठते थे, लेकिन भला हो हमारे चांद का, जो धीरे धीरे समय के साथ साथ हमारी धर्ती से धूर चला जाएगा, और इससे धर्ती की गुनर धिमी होने लगेगे, और लावा की नतिया ठंडी होने लगेगे, जिससे धर्ती के सतर का निर्मार हुआ, इस वक्त आस केले तारी भी आस्मान में तीखनी को मिलेंगे लेकिंग वे दोनों असल में तारी नहीं है यह दोनों असल में ग्रह है जूपिटर और सैटन सौर्वंडल के आंतरी ग्रह जैसे कि हमारी धर्टी वीनस मर्कडी मार्स यह सब रोकी प्लैनेट हैं और यह ज्यादा समय तक जग्र के इस समय काल में जूपिटर का ताफमान 5000 डिगरी सेल्चियस और सैटन का 3000 डिगरी सेल्चियस था इसका मतलब है जूपिटर उस समय हमारी सोड़े से भी ज्यादा चमकीला था जैसा की सांटिस्ट कहते हैं तारी अपने जीवन के साथ-साथ और भी चमकीले होते जाते हैं तो उस समय हमारा सुरज आज से 30% कम चंकिला था परंतु 4 अरब साल के लंबे अधी में योगरा धीरे धीरे थंडे हो जाएंगे आए चलते हैं वापस हमारी धर्ती पर धर्ती के वाई मंदल में फिलहाल केवल एक ही गैस है मीधेल आप गलती से भी इसमें सास मत ल जाएगी दिलेट हैवी पॉंबाइडमें के दोरान धर्ती पर लगातार कॉमेस्ट भी बरस्तार हुई थे जिन्हों ने अपने साथ पानी का धर्ती में परिवहन किया इस पानी ने धर्ती में समुद्रों का निर्मार किया धर्ती अब चारों तरफ से समुद्र से खीरी इसमें जीवन का बीज नहीं पंपा है आखिर इसके बाद क्या हुआ था और धर्ती और जीवन की सुरुआत कैसे हुई थे यह हम नेस्ट वीडियो में बताएंगे तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने फ्रे वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहें